आप आप अप अप हालो बिटा अपनी मा की बात नहीं सुनेगा प्लीज बिटा इस वर बहुत मज़ा आएगा सच कह रही हूं मैं अकेली दिवाली क्यों पिसले पात साल से तम्हें गहर आया नहीं हूं अपना फिर भी तो तुमने दिवाली सेलिबरेट की थी इस बार भी कर लो ना मेरे बिना थोड़ी ना कोई फरक पड़ता है वैसे भी तुम तो अकेली होगी नहीं अज़े यार अज़े यार अज़े चुप कर रहा ना इसको लावड इसने करके माफी चिल आ रही है इतना है तो तू जाके समान ना बैटके आवाज क्या कर रहा है मेरे अकेली की बच्ची है वो बैटा तुझे तो पता है ना तीवाली पर कितनी भीर होती है दुकान पर काउंटर से हिलने का मौका भी नहीं देते पता है मम्मी सब पता है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपके पास मेरे लिए टाइम होगा नहीं और मैं नहीं आऊंगा इस बार सब अलग है बेटा मैंने छुट्टी ले रखिये सिर्फ तेरे लिए तू आएगा ना बोलना तू आएगा ना लिखा पाई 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 मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है इंसान की रचना ही कुछ इस तरह से की गई है कि वो अकेले बिना किसी सहारे की जी नहीं सकता महिला पुरुष, माता, पिता, भाई, बहन जो भी हो किसी सहारे के आभाव में इंसान अधूरा होता है सहारे की कमी में इंसान अपने आपको परेशान, व्याकुल और भठका हुआ महसूस करता है और बदकिस्मती से कभी-कभी ऐसी अवस्था में वो बेहत भयानक और दिल दहला देने वाले करमों को अंजाम दे बैठता है देखो, कितनी तब्यत खराब हो गई इसकी जरूर कुछ गलत खाली होगा इसने बस पाँच गया सर्ये, वॉलिवर टीन के लिए जो मेने अपको नाप सर्याट ओशने भार हो रहा हमारे स्कुल में है वो भी बस एक ही महिने मैं मुझे अपता में श्तक आतना मैं दरमेश को बोल दिया कि क्लिनिग स्थाप के साथ एक बार कुरे स्कूल को फिर से चेक कर ले परस इदिवाली चित्टी शुरू हो जाए और सारे बच्चे अपने घर चले जाएं सर प्लीज मेरे बच्चे को ढूड़नेजी प्लीज सर टोड़ वरी उमर के है उसकी पंद्रह साथ फाइट डॉक्टर के हिसाब से बच्चों को जो भी बिमारी हुए हो पानी के बजा से होगे तांकी में कुछ होगा शायद कुछ चूहा मराओ उसे इस इंट्रेक्शन ठल रहा है जी सर सर वो यहां के लोकल और स्कूल के हास्टल में रहते कल दीवाली पे घर आने वाला था मैं उसे लेने गई लेकिन प्रिंस्पल ने कहा कि आयान ने लीफ के लिए अप्रिकेशन दी है लेकिन वो घर नहीं पहुचा ना कोई फोन ना कोई मेसेज रात बर मैंने इंतिजार किया सर पता ने मेरे बच्चे कह होगा सर मुझे बहुत डर लग रहा है सर प्रिस मेरे बच्चे को ढूंड दीजी स्कूल का नाम क्या है? सेंट स्टीविन्स कॉन्वेंट सर तही सर मेरे यह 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 सब ताहलो गीता अलो पलिश्टर सन शिंदे एक ही स्कूल में दो बार दाद पहले वो बच्चा आयान गाया हुआ और अब पानी की टंकी में बच्ची की डेड बॉड़ी सर यह वही स्कूल है जो दो दिन पहले न्यूज में आया था कुछ पेरेंस ने कंप्लेंड की थी कई बच्चे बीमार पड़ रहे थे सर कहीं आयान की गुमशुद्गी इस बच्चे के साथ कनेक्टिर तो नहीं है चिंद्या तुम फटा फट इस बच्ची की डिडेल जिन का लो मैं आयान में जिन के इसको देखता हूँ हो के सर सर डॉक्टर ने बताया थे कि इस बच्ची की सफाई कर वाई और सर सफाई के दोरा नहीं यह बच्ची किसका है सर वो तो पता नहीं मतलब आप और आपकी वीवी इसे स्कूल में टीचर है ना पाटर ने रहते हैं बच्ची को नहीं जानते सर यह बात सही है कि मैं और मेरी वाईफ यहाँ पे टीचर है और यहाँ के कौर्टर में ही रहते हैं लेकिन वो क्या है सर स्कूल के आर्ज के बाद में कहां किसी से इतनी बात हो पाती है पोई तो पैजानता होगा बच्ची को ठीक एकलिस बनाओ स्कूल में रहने वाले और स्टाफ से जुड़े सभी लोगों के नाम चाहिए जिनके बच्चे है जी सर आपको आयान के बारे में कब पता चला मिस्स सुपरिय अगर आयान की क्लाश टीचर यह आपको बैटर बता सकती है बताइए उस दिन हाफ डे था और लंच ब्रेक में दिवाली लंच काई प्रोग्राम रखा था सथ सारे बच्चे आयते लेकिन आयान ही नहीं आया था तो इसके बारे में आपने पता करने की कोशिश नहीं की नो सर्व सुप्रिया आई थी मेरे पास इन्होंने बताया था मुझे लेकिन आयान ने लीव एप्लिकेशन देती है हमें लगा कि वो खर चला गया फिर जब सुप्रिया की मादर आई तब हमें बता चला बट वी आर शूर वो हंडेट परसंट गया था अब को कैसे पता आपके स्कूल से बच्चा गायब होता है उसके बारे में पता करनी की बजाए आप ने उसकी मा को इनफॉर्म भी नहीं किया जब तक वो खुद पता करने के लिए नहीं है कैसी एड्मिस्रिशन है आपकी और आपकी स्कूल के टंकी में एक बच्ची की लाश मिली इस अब चल गया रहा है कौनची दुनिया में रहते हैं आप लोग आयान का रून दिखाई यह वो घर गया होगा यह कहीं और अगर स्कूल में होता हम भी दिख जाता लेकिन उसके क पूलम थी आयान और इसकी मदर के बीच बैकेशन में जब सब बच्चे अपने घर चले जाते थे तो आयान होस्टल में रहाता था अकेले अब शायद उसकी मदर कुछ बाता पाए यह आयान को गुसा क्यों आता था पांस साल पहले मेरे हस्बेंट की डेथ हो गए आयान की पूरी जिम्मेदारी मेरे उपर आगए मुझे जॉब करना पड़ा और जॉब करनी की वज़े से मैं बहुत बिजी रहती थी इसलिए मैंने आयान को बोर्डिंग उसकूल में डाल अगर पांटी अगर आएंटी आयान मिसिंग है वाच्में अंकल ने बताया यह आयान की बेस्फेंड है बिटा यह पोलिस अंकल है शादी से कुछ पता हो जिसरी पीचर्स के बार में पता है और सभी के बच्चे बड़े हैं एज में एक टीचर है मेरी तरह स्ताफ कोर्टस में रहती है सुप्रिया गार्ब करके उनकी बेटी है जी सर यह है मेरी बेटी खुशी आयान तो ठीकी था मुझे लगा कि वो हमारे स्कूल के दिवाली लंच में मुझे मिलेगा लेकिन ना बोल दिया क्यों पता नहीं उसने बोला कि उसका मून नहीं था अच्छे यह बताओ कि आयान के साथ सब कुछ ठीक था ना मतलब उसके दोस्त किसी के साथ जगडा या ल मेरे भी स्यादा फ्रेंट्स नहीं है मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं तुमारी चोट की बात कर रहा हूँ इखाओ के से लगा थे लगा थे खेलते वक्त पक्का वैसे कौन सा खेल खेल रही था I mean कौन सी गेम खेल रही था भाग रही थी I mean रानि हां रमेश भाई और गीता भाबी के छे महीने पहले बच्चा हुआ था और हमेशा वो स्कूल में बच्चे को रहाते थे लेकिन 2 महीने पहले उन्होंने अपने बच्चे को अपने माबाब के पास गाउं बेज डिया क्योंकि वो कामकाज की वजय से बच्चे की जूट बोलता है हमने तुम्हारे घरवालों से पता कर लिए उनके पास कोई बच्चे बच्चा नहीं है साफ हम सच बोल रहे हैं हमने नहीं मारा अगर मार रही होता तो पैदा होते ही मार देते ना सर हमें तो लड़की चाहिए ही नहीं थी और मुश्किल से उसकी देख भाल कर पा रहे थे उस दिन दे उसको इसकूल लेकर आए थे और सर हम अपने अपने काम पे लगे वे थे जब ही वो गाइब हो गई थी जोटि है यकीन क्यों करू से अम शच बोल रहे हैं सब ठोनो संदो जोट लोच हम दोनों ही सच बोल रहे तो बच्ची और ऐ kadar बजो आटा अज दोड़क्ति थों और अखेलियं को तक्रों मैं यहां और पर आई रदक हेBE करा दिया हाँ समझ भी नहीं आता क्या नोकरानी हूं मैं हाँ अरे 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 तुझे समाले किसाब साफ सफाई करूँ अरे अरे दीदिमा बेटा अच्छा वा तू आगी इसे पकड़े मैं अपना काउंपिर लेती हूं आदे घंटे बाद वो रोते हुए वापस आए दीदी दीदी पिंकी पिंकी खोगई दीदी क्या शाब मैं बहुत डर गई थी इसलिए मैंने डीदी मा को बोला घर जाने के लिए मैंने समझाया कि अच्छा हुआ जो पीछा छोटा साब, मैंने इसको बोला था, कि बता देखे, छुपा कि क्या फाइदा, तुझे बावार नहीं चाहिए थी ना, देख अब क्या हुआ उन लड़की, रिधीमा साब, और बार बार हम लोगों को बोल रही थी, कि पुलिस को पिंकी के बारे क्यों नहीं बोल रहा है सर, इसलिए कुछ घंटो बार हमने उसको बोला कि पिंकी मिल गई है, और हमने उसे गाउ भैज दिया, सर उसको विश्वास हो गया, और सर बाद दब गई सर, दोनों को मार मार कर उगलवाएं, लेकिन फिर भी बोल रहे हैं कि बच्ची को नहीं देखा उनलों के मताविक कोई लड़की है, जिसने बच्ची को आक्री बार देखा था कौन लड़की? सर, कोई रिधिमा कोचर, उसी स्कूल में बढ़ती है रिधिमा कोचर? आयान की दोस्त कौन सर, वो जो मिसिंग हैं? आयान की घर पर मैं उससे मिला, बहुत अरी हुई थी हूँ, उसकी हाथ पर चोटके निशान की थी और जब मैं निशान के बारे में पूच्छा, तो जूट बोले लगी खेलते वक्त, भाग रही थी शिंदे, ये लड़की हमसे जरूर कुछ चुपा रही है सर, एक्चुरी ये लड़की दोनों के सेसे के बीच की लिंक हो सकती है करेक्ट रिदीमा का है? जी ममा अलो बेटा अयान का कुछ पता चला? नहीं बेटा, इस वाथ हम आयान के बारे में नहीं हैं किसी और के बारे में हुच्छने के लिए हैं पिंकी पिंकी को जानती हूँ छोटी सी बच्ची है रमेश और वीटा की बेटी तुमारे स्कूल के टंकी में उसकी डेड बॉड़ी मिले बताओ, चच क्या है उस दिन वान, टू, ट्री कहा है दीदी कहा है? या है? पिंकी बाबू दीदी अभी आई ठीक है? और सुमझा के जल्दी जल्दी आजाईए मैं बस एक मिनिट के लिए उसे छोड़ कर गई थी बातरूम के पास ही और जब मैं बाहर आई तो वो बाह नहीं थी मैंने पिंकी को बहुत ढूंडा हर जगा ढूंडा लेकिन पिंकी नहीं मिली रिलाक्स बेटा आप इसके लिए पानी लेकर आईएगा प्रीज लाती हूँ अच्छा बेटा यही बताओ तुम्हारे वाश्रूम जाने से पहले या वाश्रूम से आने के बात तुमने वहाँ पर किसी को देखा था? कोई था वहाँ पर? कुछ नहीं होगा अराम से सोच के अच्छे से बताओ याद करके तुमने किसी को देखा था उस दिन? सुप्रिया माम सुप्रिया माम नाइन एक ही क्लास्टी से वही वाश से जा रहे थी सुप्रिया टॉप इट गॉत बहुत हो गया चिला क्या रही हो हाँ? किसको सुना रही हो? और टीचर होगे तुम बहुत स्कूल में यहाँ घर मेरे सामने नहीं मेरे से बात करनी है तो ठीक से बात करो गॉदम तुम मुझे हर बात में जोश नहीं दे सकते अच्छा गलती किसकी थी फॉस फॉल्ट वाज़ित बेवकूफ हो तुम? यह चोटी थी बच्ची ओ दूद पीती हुई? समझ भनी आता तुम्हे? बेखा नहीं कह तुम्हें? अच्छा नहीं के तुम्हें इसे नहीं दे की इनाफ मुझे और नी रहना नहीं रहना आदा नहीं जा रहना ए श्टॉप अच्छु को दो भार जाने की दंकी दे देघ्टी तो जोड़ है तुब है अब मैं हमेशा के लिए चला जाता हूँ आ एम लिविविग फॉर एवर अट पली तुम्हें आप प्लीज तुम्हें तुम्हे प्रिदिमा के मुताबिक आप वहीं से निकली, जहां उस बच्चे को रखा गया था नहीं सर, में भी उसने गल्टी से बोला होगा, सब मैं वहां नहीं थी आप भी तो गलत हो सकती हो, दो मैने पहले की बात है, आपको इतने अच्छे से कैसे याद है, आप वह थी या नहीं, सर, क्यूंकि अगर कोई बच्चा बिना किसी निकरानी के वहां होता भी, तो क्या मैं उससे उठाना लेती, मैं भी एक माँ हो सर, आपकी कहने का मतलब यह ह है कि रिदीमा जूट बोल रही, सर ऐसा कहा क्या हमने, I mean, सुप्रिया ने आप से कहा है कि हो सकता है उस लड़की रिदीमा को गलत फैमी हो गई, and excuse me, sir, please don't mind, लेकिन हम लोगो को घर में बहुत काम है, अम भी अपना काम ही कर रहे हैं, Mr. Gautam, और जब तक आप अब तक की है, आगे कोई और information की जरूत पड़ेगी, तो आप लोगों को दुबारा डिस्टप करें, चूँआ, Thank you, एक तरफ आयान मिसिंग है, और दूसी तरफ बच्ची की मौत, बच्ची के माबाब जिने बच्ची नहीं चाहिए, ये हमारे में सस्पेक्ट है, और इन दोनों को बच्ची उसकी दोस्त है, शायद उसे बचा रही है, तिकिन ये समझ में नहीं आया है कि इस बच्ची ने शुप्रिया का नाम क्यों लिया, सब दोनों केसेस कॉंप्लिकेटर बंते जा रहे है, अजीब पहली है, पहली कितनी भी कॉंप्लिकेटर क्यों नहूं, सुलच जा पानी में डूबने से नहीं हुई थी, पहले बच्ची का सर पटक कर मारा गया, और फिर पानी के टेंकी में लाश को चिपा दी हूँ, इतनी पेहरहमी से, चुंदे, साथ, तुमें एक टीम को लीड करो, मैं उसके स्कूल जाता हूँ क्या है दो, धृक्या, दो, मैं वहहले में रहां और याँ जो, मैं हम शुआख दा आज देखिता हूँ और तु को ऐसे जगह है नहीं, जहां कोई चुप सके यह सर ऐसे और को जगे नहीं आई यह शूर यह सांसर पीछे की वार है इसके उपर से बच्चे कूद के भाग जाते हैं यह सर आल कीपी इंपॉर्ग जी सब्सक्राइब है अगर वो दिख गया तो नहीं लेकिन हमने चारो तरफ पुस्टर लगा दिये अगर वो दिख गया तों तक इंफमिशन पोच जाएगी जिन्दे स्कूल की बिलिदिंग क्लियर एक काम गरते है यहां देखते है तो यह तरह से देमेज हो चुका है जिन्दे सर्फ एम्बिलेस बिला की बॉड़ी को समय में होना एक संयोग था क्या इन दोनों हत्याओं के पीछे एक ही बेरहम कातल का हाथ था और सबसे एहम सवाल वो क्या कारण था जिसकी वज़ा से इन भयानक हत्याओं को अंचाम दिया गया आयान क्या हो पिटा दीवाली पढ़ने आया तो मैं तरे लिए मिठाईल है थी बेसन कि लट्टू तची पसंदे ना गार पे रखाय तरे लिए आयान बोल पिटा आयान मैं आली पीस अरे कहा आये ये ये मेरा बच्चा है बिटा तु इन लोगो बता ना बता ना तु चुप क्यों रहे तु बोल नोगों अचाम चुन्दे शायद ये दूनों केस कनेक्टेड ना इन दूनों केसे का एकी स्कूल से जुड़ा होना कोइंसिडेंस हो हमें इने दू अलगले केस मानकर आगे बढ़ना चाहिए ये सा अयान के बारे में वापिस डिटेल्स निकला हूँ, पता करो, हो सकता है उसकी किसी के साथ को लड़ाई जगडा हूँ, और हाँ, पिंकी मर्डर केस में रिधिमा पर कॉंसंट्रेट करो, गमाहों के मताबिक आखरी बार पिंकी को रिधिमा के साथ दिखा गया था, ये में कोई किसी की मदद नहीं करता सब को अपनी मदद खुद करनी पड़ती है राप होने से पहले पहले दो चैप्टर याद कर ले मैं कोई साभी प्रसुन कुछ सकता हूं और अगर तुने नहीं जवाब दिया तो तुझे पता है मैं क्या करूआ अब तुम जब तक ही अपना काम ना कर ले इसे खाना देने की कोई ज़रूत नहीं है पस यही काम रहे गया मुझे इस लड़के लिए तो तुम नहीं रहती तो अच्छा हो था कम से कम घर में शांती तो रहती वेटा से पढ़ाई के बारे में नहीं बाकी सब कुछ भी आयान को क्या रिधिमा के पापा सीधा चले आए और आयान को डांटा और बहुत मारा तू एना आयान है तू एना आयान आज के बाद रिधिमा के आस पास पर निजर आया ना चांद से मार दूगा अंगल पर मैंने कुछ भी नहीं क्या चुछ तो उसके बाल आयान ने प्राब्लम है जब कानून तोड़ा जाता है तो प्राब्लम होती है फिर कानून तोड़ने वालों को हम प्राब्लम देते हैं आप तो ऐसे कह रहे हैं जिसे रिद्धिमा ने आके आप से कंप्लेंड की है अगर अब आपको प्राब्लम ना हो तो वैसी बहुत देर हो गई है मैं अपने घर जा सकता हूँ बखवास बनकर यहां एक बच्चे का मर्डर हो गया है और तुझे मजाग लग रहा है मर्डर हो गया है तो मैं क्या करो आप आयान की मा से क्यों नहीं पुछते कि उसे किसने मारा है वो कई दूद की दिली थोड़े ना है यह देखो शिंदे जब आयान की मौत हुई तब उसकी मा का सेल स्कूल के आसपा स्ट्रेस हुआ यही सर वो तो आयान को फिक अप करने जी थी शिंदे कितनी बार ऐसा हुआ है जिसने कंप्लेड लिखवाई वही कल्प्रेट निकला फिर भी वो तो मा है सर अपने ही बेटी को यही तो पता करना है उसका रूम दुबारा से चेक करो सर अम तलाशी ले चुग है फिर से लो एक-एक कूना चेक करो हर एक किताब यहां तक ही साइबर उसेल के एक्सपर्ट को साथ मिले कर जाओ प्रेंड बूक भी चेक करो कुछ ता कुछ जरूर मिलेगा सर कुछ मिला हुआ वहां लॉकर में कुछ नहीं मिला सर यह तो सर आयान के रूम से यह कॉपी मिली है बहुत साथे पेज़ेस पे एक ही नहीं लिखिए आई हेट राहूल अंकल क्या हुआ सर चिंदे यह देखो यह वही नमबर है जो आयान की मा के फोन रिकॉर्ड में है बार बार दिखाई दे रहा था सर किसका नमबर? कोई राहूल गोच्वाल है इतना ही नहीं जब आयान का मर्डर हुआ तब यह मुबाइल उसके स्कूल के आसपास था हो ना हो यह वही राहूल है जिससे आयान नफरत करता था पता करना पड़ेगा इस राहूल का आयान की मा से क्या चक्कर है यह राहूल कौन है? जिस शॉप में में काम करती हूँ वहां के मैनेजर है यह आयान की बुख है? हाँ आयान की हेंड राइटिंग है जो फिर आयान आपके बहुत से नफरत क्यों करता था लेखा और मैं हम दुरों एक दूसरे से प्यार करते थे और शादी करना चाते थे लेकिन आयान को इसे प्रॉब्लम थी वो एक सेप्ट नहीं कर पा रहा था कि कोई दूसरा उसके पिता की देगा ले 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 इसी बात के चलते वो आप से हमेशा रूठा रहता था ये बात आपने हमसे चिपाई क्यों चीपाई आप भी आयान से गुस्सा थी आता था ना गुस्सा समझना ही लिए चाता था कि उसकी माँ एक इंसान कि मुझे भी अकिलापन काटने को दोड़ता है मुझे भी किसी की सहारे की सर्वत है समझा समझा कित तंग आ गई थी मैं तो आयान तुम्हारे और लेखा के बीच के रिष्टे के लिए खतरा बन चुका था इससे पहले को स्कूल से घर लोटकर आये लेखा के मन बदल दे तुम खुद स्कूल गये और उसे मार दिया नो सर आप ऐसा कैसे कह सकते बलकि बै और लेखा दोनों उसके स्कूल गये थे उसको पिकप करने के लिए मेरे ह northwest ह拿ए तो मेरे ली तो सब कुछ I will कि भलाई के लिए अपने सब कुछ दे दिया अपने खुशियां दे दि कि हर रोज में सोचती हूं कि कास्टे मेरे जिंदगी मिल जाती मेरे जाती वो तो जी पाता पुलिस के सामने दोनों हत्याओं के मामलों में कई संदिक थे उन में से कुछ के पास कतल की वज़े भी थी लेकिन बदकिस्मती से ठोस सुबूत पुलिस के पास किसी के भी खिलाफ नहीं था दोनों मामले और उलचते गए और आखिरकार कुछ हपतों के बाद एक ऐसी चीज सामने आई जिसने इस केस का रुख बदल दिया सर यह आयान के लॉकर के तज़्वीर है उस दिन चान बिन करते वक्त हमने कीची थी और यह देखिए सर यह लॉकर के अंदर के तज़्वीर है जूम करके लिया गया हूँ सुप्रिया अयान की टीचर का नाम उसके लॉकर में की सुप्रिया माम नाइन एक ही क्लास टीचर वही वाँ से जा ले थी चुंदे शायद इसलिए रिदीमा ने सुप्रिया का नाम लिया सर यह दिखिए 13 सेप्टमबर मतलब जिस दिन पिंकी गाया हुई थी लंज के बाद एक से एक पैतालीज के बीच में सुप्रिया के क्लास थी लेकिन वो एपसंट थी और यही आयान सूथ 13 सेप्टमबर एपसंट मतलब दोनों क्लास से बाहर चिंदे काम करो यहाँ आखराँ में नश्म गवाँ उसकी लोकेशन टरेरो पता करो जब आयान की मज वुई तब सूप्रिया कहा थी और जब पिंक की गाया वोई तब सूप्रिया कहा थी मैं नहीं जानती मैं लगिवी देखा था सर उस रिदिमा को कोई गलत फैमी हुई होगी उसने किसी और को देखा होगा चलो मान लेते कि आप वहाँ नहीं थी अब आप ये बताई कि आप ठीका मुझे नहीं यहाद में कहा थी आपके पती ने आपको छोड़ दिया क्या इस अच है सर यह हमारी पर्शनल बात है फ्लीज इसा प्राइवाट मैटर इतना भी क्या प्राइवाट मैटर है गहतो सर है कोई पर्सनल बात और उस बात का आपके केश से कोई लेन देना डिये सर ये तो आप बात है कई बार नादा नहीं में स्टूडेंट्स को टीचर के प्रती लाइकिंग आ जाती है एक फेस होता है और मोस्थ सभी के साथ आप ये जानती थी कि आयान आपको पसंद करता था नो सर्व मुझे नहीं पता था तुम जानते थे? किस बारे में सर्व? सुप्रिया और आयान के बेच संबंद कैसे थे? सर संबंद कैसे थे मतलब एक टीचर और स्टूडेंट के संबंद जैसे होते हैं वैसी थे आयान की बाड़ी के पास उसका मुबाई मिला जो उसने खुद पैसे बचा कर खरीदा था मुबाईल मिला है यह तो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है इस मुबाईल के बारे में उसकी मा भी नहीं जानती हमें उस मुबाईल से एक वीडियो रिकॉर्डिंग मिली आपकी देखना चाहेंगी आयान मेरे गड़ टूशिन के लिए आजा था अज़ देखना bilingual, अज़ हुआएएब। ख़एएएएब। देस से सुइड़ मेम सर, जैसे किसी के सर पर पागलपन सवार हो जाता है, वैसा ही कुछ हो गया था या अनके साथ, मैंने उसे समझाने की कई बार बहुत कोशिश की, सर, लेकिन वो नहीं माना. एक दिन तो उसने हद कर दी वो छुपकर हमारे घर में खुश गया था और छुपकर वो सुप्रिया का वीडियो बना रहा था वो भी जब वो नहा रही थी है कि क्या है कि क्या है कि ये सब करने को तरहाए तू अधिक अधिक शॉड़ी है कि सवरी शॉरी के बच्चे तुजह तो अगर तुछ शक्रों से रस्टीग निकरवाई तो एक तो यह तू गयो क्या कर यो बच्छाई जै करीए इस प्रिया बच्चा नहीं है और तुम जानती नहीं क्या करने चाहरा था यह उत्वाद पर अखर तुमने आयन की जान ले लिए याप क्या करें सर्थ हमें खुश्य में था लेकिन मैंने उसे मारा नहीं है हमारे पास तुम्हाले फोन लोकेशन से तुम उस दिन उस वक्त उसी जगह पर थे जहां आयन की मौत हुई थी गौतम अभी बचने का कोई चांस नहीं है गौतम जो सच है बता दो वरना हमारे पास सच उगलवाने के और भी तरीके होते हैं बोड़े बस बता उप बता बता ताँ सर्थ वह अरु है उस दिन जब नगहर लोटा और मैंने देखा कें है तुम तुम में क्या करे हो मैं इस ने कीग सो ब्यूटिफूल मैं आय और इस सचा आप से बहुत कियार करता हूं के शितैजिक दो सचाशी प्रूटतों बहुत करता हूं किता है मुझे पता है कि आप भी मुझे बहुत प्यार करते हैं मुझे तो आज मैं रूख मैं इतने कुछ से में था सर कि मैंने इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बता है सुप्रिया को भी दे गौतम ने गौतम ने आयान की जान ले ली सौब मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानती थी सच में सौब मैं थक गया था सर सुप्रिया से जूट बोलते बोलते और यही कारण था कि मैंने घर चोड़ दिया लेके इन सब से पिंखी के मौत का क्या दालोग था साव मुझे उसके बार में भी खुछ नहीं बाता मैं गुछ नहीं जाता सार मैंनो से नहीं आरा सार जो कुछ भी सच था मैं आपको बता चुका हूँ आयान के मुबाहिल का ठीक होना मुम्किन नहीं था आयान का नहीं है, हमारे कॉंस्टेबल का है आप से सच उगलवाने के लिए मैंने आप से चूट बोला गौतम को अपने किये की सजा मिली, लेकिन खलती सुप्रिया की भी थी जो हुआ वो साफ दर्शाता है कि जुर्म के बीज नजर आते ही उन्हें जड़ से उखार देना जरूरी है आयान के जुनून को गुजरता दौर मानकर नजर अंदास करना सुप्रिया की भूल थी आयान के अंदर एक तड़प पनप रही थी कि कोई उसे अपना माने, निस्वार्थ प्यार दे ये तड़प उसे घलत रास्ते पर ले गई और नतीजा उसे अपनी जान कवानी पड़ी बहराल पिंकी की हत्या का मामला अब भी सुलज नहीं पाया था पुलिस की जीत और कोशिशें अब भी जा रही थी सवाल अभी वही है, रिदिमा ने सुप्रिया का नाम क्यों लिया सुप्रिया माम, 9th A की क्लास टीचर, वही वहां से जा रही थी सर इसका मतलब रिदिमा ने आम से जूट बोला कई रिदिमा ने पिंकी को, लेकिन क्यों? शायद वह खुद को बचा रही, या पर किसी और को किसी और को क्यों बचाएगी सर? वह सकता है उसे असली कातिन की परवा, या पर उससे डरती सर बचा लीजे इसे, वह उपद देखे अब जितना अचाय बार लो, लेकिन कब तक रखोगे आप मुझे यहाँ और अगर आप सोच रहे हैं कि रिदिमा हाकर मेरे खिलाब कंप्लेंट करेगी, तो आप भूल जाओ कंप्लेंट हो गई है Attempt to murder, child abuse, list बहुत लंबी है Mr. Satish तुम्हारी बीवी और बच्ची ने तुम्हारी सारी सच्चाई हमें बता दी सज मता, पिंगी को तू नहीं मारा है ना आयान के तरह रिदिमा पिंगी के साथ भी समय बिता दी ती और इसके बज़े से रिदिमा को पढ़ाई पे आसर पढ़ रहा था विजी इस बात को गुस्सा आया और तूने रिदीमा के फ़लाई के लिए जान ले ली कौन सी ख्रॉस में पढ़ती थिया पिंकिय अगर मैं उसे जानता तो उसके भी कान पर दो मार कर उसे भी सीधा कर देता रिदीमा इसका तूम पढ़ाई में ही ने सुप्रिया माम, नाइन्थ एक ही क्लास टीचर, वही वहां से जा रही थी में भी उसने गल्टी से बोला होगा, सब मैं वहां नहीं थी आपके कहने का मतलब यह है कि रेदिमा चूट बोल रही एक ही का मुडर होआ था, तब सुप्रिया घर पर ही थी उस दिन जो कुछ भी हुआ, हमें सब पता चल चुका है क्यों किया तुमने यह से, अपने पापा का गुष्चा तुमने एक मासूम पर निकाला या आयान का गुष्चा, आयान तुम्हारा एकलोदा दोस्त था ना तुम्हे छोड उसने सुप्रिया से प्यार करना शुरू करते चुछा इसी गुष्की के चलते तुमने पिनकी की जन ली मैंने.. मैंने क्या क्या मुझे कुछ पता नहीं चला डिदी का है, डिदी का है। लगा है अच्छ इयान addicted? रह आपे मिलता हुग के लिए अप्लीज डौट गो एक तूम ही तो मेरे फ्रेंड उ इन वर्ल अर हमें सात में रहना है ना फुल लाइफ। तुम्हारे जात पागल वागल हो गीयो क्या तुम मैं तो अपनी फॉल लाइफ सुप्रिया मैं के साथ रहूगा है फॉरेवर भाई आयान आयान मैंने उसे सुप्रिया मिसके कर जाते देखा था मुझे इतना इतना बुरा लगा बता नहीं कैसे चलते चलते मैं पिंकी के साथ टाइंग तक पहुंच गई आयान और मैं हमेशा टाइंग के पास ही बैठी रहते थे बाते करते थे वो मुझे अपनी ममा के बारे में बताता था और मैं अपने पापा के बारे में मुझे लगा आयान हमेशा मेरे साथ होगा लेकिन वो वो चला गया मैं अकेले थी I hate this life, I hate this world कुछ अच्छा नहीं है या मैंने बतार के लिए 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 I know Pinky तुम अखेली हो तुमारे मम्मी पापा तुमसे नहीं तियार करते अई Gita, मैं चुप कराना इसको और मेरे भी नहीं करते Pinky, मेरे साथ जो हो रहा है मैं तुमारे साथ ये नहीं होने दूँगी मैं बचाओगी बचाओगी मैं तुमे बचाओगी मैंने मैंने Pinky को मारा लेकिन उसों मचाने के लिए बात में मैं भी मरने वाली थी लेकिन मैं दर गई मुझे भी मरना है Please, मुझे मरना है मुझे बर्दा है, बर्दा है मुझे समझ में नहीं आता कि इस कहानी में ज़्यादा दुखत क्या है नन्नी मासूम पिंकी के हत्या, रिद्मा की दैनिय मनोदशा या फिरहान के अकेले पंड और जित का अंचाम ये बेहत जरूरी है कि हम बच्चों की इस बुनियादी जरूरत को अंदेखा न करें उन्हें निस्वार्थ प्यार दें, सहारा दें, जिसके वो हकदार है अजीब बात है कि जिस जरूरत को हम खुब महसूस करते हैं, उसी को हम औरों में देख नहीं पाते है सिर्फ इनसान बनकर जनम लेना काफी नहीं है, जरूरी है कि हम असली माइनों में इनसानियत को अपनाने की कोशिश करें हमारा रब्ती भर सहारा भी किसी की जिन्दगी बदल सकता है इसी विचार के साथ अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में जर्म की एक और कहानी के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल डायल एक शून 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 सबाकेक को, सीख, हम सब को, जहन